राधा रानी से जुड़े किस्से आपने खूब सुने होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि राधा की मृत्यु कैसे हुई? कैसे राधा रानी और कृष्ण भगवान की प्रेम कहानी अधूरी रह गई? अगर नहीं जानते तो हमारी आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। कृष्ण भगवान राधा से वायदा करके गए कि वो वापस आएंगे, लेकिन कृष्ण राधा के पास वापस नहीं आए। उनकी शादी भी rukmani से हो गई। कहा जाता है कि rukmani लक्ष्मी का रूप थी और उन्होंने कृष्ण को देखा तक नहीं था, फिर भी वो उन्हें अपना पति मानती। जब rukmani के भाई रुक्मी ने उनकी शादी किसी और से करनी चाहिए तो rukmani ने कृष्ण को याद किया और कह दिया कि अगर वो नहीं आएंगे तो वो अपनी जान गंवा देंगे। इसके बाद कृष्ण rukmani के पास गए और उनसे शादी कर ली। कृष्ण भगवान के वृन्दावन छोड़ने के बाद से ही राधा का वर्णन बहुत कम हो गया। राधा और कृष्ण जब आखिरी बार मिले तो राधा ने कृष्ण से कहा कि भले ही वो उनसे दूर जा रहे हैं, लेकिन मन से कृष्ण हमेशा उनके साथ ही रहेंगे। इसके बाद कृष्ण मथुरा गए और कंस और बाकी राक्षसों को मारने का अपना काम पूरा किया। इसके बाद प्रजा की रक्षा के लिए कृष्ण द्वारका चले गए और द्वारकाधीश के नाम से लोकप्रिय हुए। जब कृष्ण वृन्दावन से निकल लिए तब राजा पैच जब कृष्ण भगवान वृन्दावन से गए तब राधा की जिंदगी ने एक अलग ही मोड़ ले लिया। राधा की शादी एक यादव से हो गई। राधा ने अपने दाम्पत्य जीवन की सारी रस्में निभाई और बूढ़ी हुई। राधा के पति का वर्णन ब्रह्मा वैवर्त पुराण में किया गया है। ये वेद व्यास द्वारा रचित 18 पुराणों में से एक है। राधा की शादी के बारे में भी अलग-अलग कहानियां प्रचलित हैं। कुछ के अनुसार राधा की शादी अन्य से हुई थी। अन्य भी वृंदावन निवासी थे और राधा और अन्य की शादी ब्रह्मा की एक परीक्षा के बाद हुई थी। असल में ब्रह्मा जी ने यह पता लगाने के लिए कि क्या कृष्ण वाकई विष्णु के अवतार है, उनके सारे दोस्तों को अगवा करके जंगल में छिपा दिया था। उस समय अन्य भी जंगल में थे और गलती से वो भी अगवा हो गए। इसके बाद कृष्ण ने अपने सभी दोस्तों का रूप लिया और फिर सभी बच्चों के घरों में रहने लगे। इसके बाद अन्य रूपी कृष्ण की शादी राधा से हुई। एक दूसरी कहानी के मुताबिक असल में राधा की शादी हुई नहीं थी। ब्रह्मा वैवर्त पुराण के अनुसार राधा अपने घर को छोड़ते समय अपनी परछाई घर पर मां कीर्ति के साथ छोड़ गई थी। छाया राधा की शादी रायान गोपा यानी यशोदा के भाई से हुई और अन्य से उनकी शादी नहीं हुई। इसलिए ये भी कहा जाता है कि राधा रिश्ते में श्री कृष्ण की मामी हुई थी। इनकी शादी साकेत गांव में हुई जो बरसाने और नंदगांव के बीच में स्थित था। यानी राधा ने अपना शादीशुदा जीवन अच्छे से व्यतीत किया, भले ही वो मन से कृष्ण से जुड़ी रही।
अब सवाल ये कि कैसे हुई राधा की मृत्यु। लोक कथाओं के अनुसार अपने जीवन के अंतिम दिनों में राधा ने अपना घर छोड़ दिया और कृष्ण से मिलने के लिए वो द्वारका चली आई। जब आखिरकार ये दोनों मिले तो दोनों ने कुछ नहीं कहा। दोनों जानते थे कि मन से वो दोनों जुड़े हुए हैं, लेकिन राधा को लगा कि कृष्ण से करीब रहना उन्हें उस तरह का सुख नहीं दे रहा जिस तरह उन्हें तब लगता था। राधा बिना बोले महल छोड़कर चली गई। अंतिम क्षणों में कृष्ण ने राधा की अंतिम इच्छा पूरी की, जिसमें उन्होंने राधा को सबसे मधुर बांसुरी की धुन बजाकर सुनाई। इसके बाद ही राधा जी कृष्ण में लीन हो गई। किसी भी पुराण में राधा की मृत्यु का वर्णन नहीं मिलता। गर्ग संहिता के गोलोका कांड में देवर्षि नारद और मिथिला नरेश के बीच का संवाद बताया गया है। ये राधा और श्री धामा के श्राप के कारण हुआ कि राधा और कृष्ण भगवान को सौ सालों का वियोग झेलना पड़ा। श्री गर्ग संहिता के विश्वजीत कांड के उनचासवें अध्याय में एक और कहानी लिखी गई है। कहा गया है कि कृष्ण और राधा सौ साल बाद सूर्य ग्रहण के दौरान होने वाले एक यज्ञ में मिले थे, जो कुरुक्षेत्र में हो रहा था। इस दौरान राधा को योगेश्वर भगवान अपनी रानियों और गोपियों के साथ द्वारका ले गए। यहाँ सभी ने राजसूर्य यज्ञ किया, जिसे राजा उग्रसेन ने करवाया था। उस समय राधा कृष्ण के साथ उनकी पत्नी के तौर पर थी। यही लिखा जाता है कि राधा की शादी कृष्ण से हुई। वो छाया राधी थी जो रायन गोपा से शादी कर कृष्ण की मामी बनी थी। पर सिर्फ इस यज्ञ को ही राधा और कृष्ण की शादी का सबूत माना जाता है। बाकी सब लोग अलग-अलग थ्योरी पेश करते हैं। आगे दोस्तों, आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।